अभी अभी एक बहुत बड़ी खबर और गुड न्यूज़ आप सभी के लिए। अहमदाबाद में जो न्यू कॉइन म्यूजियम ओपन हुआ था उसमें 10 ऐसे कॉइन और नोट्स का रिक्वायरमेंट है जो आज आप सभी के लिए मैं बताने वाला हूं। और भाई मैंने बता दूं, कल हमने एक वीडियो डाला था जिसमें बताया था मुंबई में भी 10 ऐसे कॉइन और नोट्स के रिक्वायरमेंट थे, मुंबई के जो कॉइन म्यूजियम है उसमें भी। तो उसके लिए हमने वीडियो बनाया, उन्होंने मतलब प्रपोजल भेजा था हमें कि वीडियो बनाओ आप और ऑडियंस को बताओ, और ऑडियंस के जो भी जो हमारे कैटेगरी में जो कॉइन और नोट पड़ता है, यानी कि हमारा जो रिक्वायरमेंट है वो अगर कॉइन और नोट ऑडियंस के पास है तो हम खरीदेंगे। और वो वीडियो में मतलब आप लोगों की कृपा से काफी अच्छा रिस्पॉन्स गया और बहुत से लोगों का मतलब उसमें से सेल होने वाला है जो रेयर और एंटीक नोट और या फिर कॉइन है, ठीक है ना। तो अभी जो फिलहाल प्रपोजल आया है वो अहमदाबाद में जो कॉइन म्यूजियम ओपन हुआ था उसका आया है, और वहां पे भी दस ऐसे नोट और कॉइन्स के जो रिक्वायरमेंट है, जो ओल्ड और रेयर और एंटीक कॉइन और नोट है, तो उन सभी कॉइन्स के बारे में डिटेल में बताएंगे कौन से कौन से कॉइन या फिर कौन से कौन से नोट है और कितने प्राइस है, क्या कीमत रखा गया है अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से, वो भी चीजें बताएंगे। तो सारा चीज विस्तार रूप से बताएंगे और डिटेल में बताएंगे क्यों उसकी कीमत इतना है और क्यों वो चीजें रेयर है, ठीक है ना, वो नोट या फिर कॉइन। देखिए मुंबई कॉइन म्यूजियम के साथ ही साथ अब अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम के लिए भी आपको नोट और सिक्के को सेल करने का मौका मिल चुका है। तो भाई बहन अभी करना क्या होगा, सबसे पहले तो आपको वीडियो के नीचे कमेंट करना है कि आपके पास पुराने सिक्के या फिर नोट और कौन कौन से हैं और कितने कितने हैं। ये चीज हर वीडियो में मैं कमेंट करने के लिए बोलता हूँ, इससे आप लोगों को बहुत ज्यादा फायदा होता है, आप लोगों को ये चीजें समझ में नहीं आता है। तो कमेंट जरूर करो आपके पास रेयर और एंटीक कॉइन या फिर नोट कौन कौन से हैं और कितने कितने हैं। और इस तरह से पुराने सिक्के या फिर नोटों से हमेशा अपडेट रहने के लिए क्या करना है, वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना, काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपका लाइक करने से। और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो व्हाट्सएप फेसबुक अपने साथ दोस्तों के साथ, ताकि जिसके पास भी जो मैं ये दस नोट या फिर कॉइन का नाम बता रहा हूँ वो उसमें से कोई एक भी अगर है ना तो वो लखपति बन सकता है उसको सेल करके अहमदाबाद के कॉइन म्यूजियम में। भाई बहनों यहाँ पे मैं बता दूं दस ऐसे कॉइन या फिर नोट का रिक्वायरमेंट है जो कि अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम को है। तो ये दस कॉइन या फिर नोट में से अगर आपके पास दसों है तो फिर आप बिल्कुल करोड़पति बनने वाले हो। अगर चार पाँच या फिर एक भी है ना तो आप लखपति बिल्कुल बन सकते हो। तो भाई बहन यहाँ पे अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से ये प्रपोजल आया कि आप ऑडियंस को बताओ ये चीज़ें, तभी विस्तार रूप से सभी कुछ बताएंगे किस तरह से कौन से कौन से नोट या फिर सिक्का उनको चाहिए और क्या क्या कीमत उन्होंने यहाँ पे सेट किया है, ये भी चीज़ें बताएंगे आपको। लेकिन उससे पहले आपको वीडियो को कर देना है एक लाइक और चैनल को कर देना है सब्सक्राइब। तो भाई बहन यहाँ पे सबसे पहले सबसे पहले जो अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम को जो नोट जो कॉइन चाहिए वो हो गया लॉर्ड गणेश, यानी कि दो रुपीज़ का एक गणेश जी का कॉइन आता है वो चीज़, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो आपको ये कॉइन जो स्क्रीन पे देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पे लिखा होता है भोलू द गार्ड, ठीक है ना, यहाँ पे लिखा होगा भोलू द गार्ड और इसका एस्टैब्लिश है ये 2003 का है। और यहाँ पे देखिए ये लिखा होता है वन फिफ्टी ग्लोरियस ईयर्स, ठीक है ना, रेलवेज वन फिफ्टी ग्लोरियस ईयर्स, ठीक है ना। तो यहाँ पे हिंदी में भी लिखा होता है गौरवपूर्ण वर्ष रेलवे। तो ये चीज़ आपको देखना है और इसका एस्टैब्लिश 2003। तो यहाँ पे ये गणेश जी का जो दो रुपये वाली कॉइन है ये अगर आपके पास अवेलेबल है तो इसका कीमत यहाँ पे अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से सेट किया गया है पूरे पचास हज़ार रुपये। कुछ ज़्यादा मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन पचास हज़ार रुपये भी इस दो हज़ार रुपये कॉइन का वैल्यू कम नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसका कीमत रखा गया है अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से पूरे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़।
तो यहाँ पे अगर हम लोग दूसरे कॉइन की अगर बात करें तो दूसरा जो कॉइन हमारे आ जाता है यहाँ पे माता वैष्णो देवी का दस रुपये वाली कॉइन। तो बात आती है कि ये कॉइन क्यों आपका यह खास है या फिर रेयर है और एंटीक है। तो देखिए ये जो दस रुपये का कॉइन है ये इसलिए एंटीक और यानी कि रेयर है क्योंकि इसमें माता वैष्णो देवी का लोगो जो है एकदम विजिबल से लगा हुआ है। तो यह बिल्कुल भी मतलब, और यहाँ पे लिखा हुआ है श्री माता वैष्णो देवी साइन बोर्ड, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग ये चीज़ें यहाँ पे बिल्कुल आ, मतलब हिडन नहीं है। यहाँ पे माता वैष्णो देवी का जो लोगो है वो करेक्ट है और एकदम परफेक्ट से यहाँ पे बैठा हुआ है। तो इस कॉइन को काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटीक माना जाता है। तो इस कॉइन का वैल्यू यानी कि कीमत जो रखा गया है अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम को वो पूरा पूरे दो लाख रुपए रखा गया। तो इस कीमत, इस नोट का, इस कॉइन का कीमत है पूरे दो लाख रुपए। तो अगर आपके पास ये कॉइन है तो आप बिल्कुल अच्छे से रखो। अंत में मैं आपको ये भी बताऊंगा किस तरह से आप अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम को ये चीज़ें पहुंचाओगे, यानी कि ये नोट या फिर कॉइन जो भी है वो आप उन तक पहुंचा पाओगे। तो हाँ, यहाँ पे हमारे दूसरा, तीसरा जो आता है, तीसरा आ गया हमारा एक नोट है तीसरा, और ये तीसरा जो नोट है ये है आपका पाँच रुपये वाले tractor note. जी हाँ, आपने पाँच रुपये का tractor note के बारे में बहुत बार सुना होगा। तो पाँच रुपये का tractor note को यहाँ पे देखिए क्यों खास माना जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक एग्रीकल्चरल साइन है ये, और ये देश, भारत देश के लिए कृषि एक बहुत ही बड़ी चीज़ है। तो कृषि का यहाँ पे साइन है और देखिए बीच में ट्रैक्टर से हल जोता जा रहा है। तो ये जो पाँच रुपये वाली जो tractor note है इसका कीमत अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से रखा गया पूरे एक लाख रुपए। तो काफ़ी अच्छा कीमत है। अगर आपके पास पाँच रुपये वाले tractor note है तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और किस तरह से आप अपने नोटों सिक्कों को अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम तक पहुँचाओगे ये चीज़ें भी विस्तार रूप से बताएंगे, ठीक है ना। तो ये जो नोट है इसका खास बनाने का रीज़न है यहाँ पे ट्रैक्टर, ठीक है ना। तो इस नोट का कीमत एक लाख रुपए है, अगर है तो आप बिल्कुल रख दो। उसके बाद हमारा जो नोट आता है ये आता है हमारे दो रुपये का जो Old note है। जी हाँ, दो रुपये का जो पुराना नोट है इसे आप लोग देखे होंगे, ये थोड़ा सा अभी चलन में नहीं है, ये बिल्कुल भी आपको मार्केट में नहीं दिखता होगा। तो ये नोट कुछ देखने को, देखने में इस तरह से देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे ना तो यहाँ पे देखिए कुछ, यहाँ पे एक अशोक स्तंभ का चित्र है और यहाँ पे नीचे कुछ सीरियल नंबर्स लिखे हैं। तो इस नोट को क्यों खास बनाया जाता है ये चीज़ तो मैं नहीं बता पाऊंगा, लेकिन इस नोट का कीमत अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से रखा गया पूरा बीस हज़ार रुपये। तो कुछ खास यहाँ पे जो एंटीक और रेयर नहीं होने के कारण से इसका कीमत जो है थोड़ा सा कम है। तो बीस हज़ार रुपये इस नोट के बदले आपको मिल सकता है। लेकिन भाई बहन उससे पहले आपको वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना है और नीचे कमेंट करना है आपके पास पुराने सिक्के या फिर नोट और कौन कौन से और कितने कितने हैं, क्योंकि भाई बहन आपके कमेंट करने से बहुत ज़्यादा फायदा होता है। तो देखिए यहाँ पे अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम को दस ऐसे नोट और कॉइन का जरूरत है और अभी मैं सब कुछ नाम बता रहा हूँ, डिटेल बता रहा हूँ और किस तरह से आप अपने उस नोट और कॉइन को वहाँ तक पहुँचाओगे वो भी चीज़ें बताएंगे, तो अंत तक बने रहो। उसके बाद जो हमारे यहाँ पे आता है ये भी एक नोट आता है और ट्वेंटी रुपीज़ का old जो ऑरेंज कलर का एक नोट है चक्री वाली, ये नोट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटीक है और इसका कीमत अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से रखा गया पूरा डेढ़ लाख रुपए।
तो भाई बहन यहाँ पे इस नोट को खास बनाता है, यहाँ एक रथ का च, मतलब चक्री दिख रहा है यहाँ पे बीच में, ये चक्री वाला साइन जो है इस नोट को काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटीक बनाता है और इसके लिए इसी का कीमत पूरा अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम के ओर से रखा गया पूरे पूरे डेढ़ लाख रुपए। तो अगर आपके पास ये नोट है तो बिल्कुल आप बने रहो अंत तक, आपको अंत में बताऊंगा किस तरह से इस नोट को आप अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम तक पहुंचा पाओगे। उसके बाद का हमारा जो यहाँ पे नोट आता है ये भी नोट ही है और ये है हमारे दस रुपये वाली ब्लैक कलर वाली नोट। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दस रुपये वाली जो ब्लैक कलर वाली नोट है बिल्कुल भी चलन में नहीं है। ये नोट जो है मार्केट में आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो ये काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटीक हो चुका है फिलहाल के दिन में। तो इस नोट का भी रिक्वायरमेंट है अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम के अंदर, क्योंकि उनका जो कलेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना है। जो मुंबई के कॉइन म्यूजियम है उनसे भी ज़्यादा उनको टारगेट बीट करना है और उनको उनसे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना है अपना कलेक्शन। तो इस वजह से जो है यहाँ पे दस रुपये का ये जो नोट है इससे भी काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटीक माना गया है और इस नोट को के कीमत यहाँ पे रखा गया पूरे तीन लाख रुपए। जी हाँ, अगर आपके पास ये दस रुपये वाला नोट एक है, दो है, दस है, आप सभी को रखो, अंत तक वीडियो तक वीडियो को देखो। अभी मैं बताऊंगा किस तरह से आप इस नोट को अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम तक पहुंचा पाओगे। जी हाँ, उसके बाद जो हमारा नोट आता है ये भी आता है दस रुपये का ही नोट है और ये दस रुपये का ऑरेंज कलर का एक नोट है। यहाँ पे आप लोग देखे होंगे इस नोट को फिलहाल अभी ये मार्केट में देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन इस नोट को अगर आपके पास है ना तो आप लखपति बन सकते हो। यहाँ पे इस नोट का कीमत पूरा का पूरा दो लाख रुपए रखा गया है अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम के ओर से। तो इस नोट को खास बनाने का यहाँ पे रीजन है, एक अशोक स्तंभ का चिन्ह है और यहाँ पे देखिए बीच में रुपीज टेन लिखा हुआ है। तो ये जो है देखिए भारतीय रिजर्व बैंक, यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी ऊपर लिखा हुआ है। तो ये सारे चीज़ें जो है इस नोट को काफ़ी ज़्यादा खास बनाती है और इस नोट को काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटीक बनाने के साथ साथ इस नोट का कीमत जो है अहमदाबाद मतलब कॉइन म्यूजियम की ओर से पूरा रख दिया गया है दो लाख रुपए। और इस नोट का अगर आपके पास है तो अंत तक वीडियो को देखो किस तरह से आप पहुंचाओगे इस नोट को अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम तक, ये भी चीज़ें आपके साथ शेयर करने वाले हैं। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पे फिर से एक नोट की बात आती है। यहाँ पे ये नोट हो गई काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटिक एक रुपये वाली नोट। और इस नोट को खास बनाने का रीज़न है, खास क्यों है, इस नोट को क्यों रेयर माना जाता है, क्योंकि इस नोट में यहाँ पे देखिए एक समुद्र का चिन्ह है और यहाँ पे नाव का चिन्ह है और यहाँ पे नाव चल रहा है। तो ये जो बोट है ये काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटिक माना जाता है। तो इस वजह से ये एक रुपये का जो नोट है ये काफ़ी ज़्यादा रेयर और एंटिक है। और इस नोट का यहाँ पे अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से कीमत रखा गया पूरे का पूरे पचास हज़ार रुपये। तो कुछ खास ज़्यादा तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन फिर भी एक रुपये का नोट का कीमत यदि पचास हज़ार रुपये है तो ये भी कुछ कम नहीं है। तो देखिए यहाँ पे आठ करीब करीब आठ नोट या फिर सिक्कों का हमने बता दिया। तो नौ नंबर में जो हमारा आता है यहाँ पे कॉइन, ये है हमारे एक दस रुपये का ही कॉइन है। और ये आप लोग देख सकते हो यहाँ पे प्लेटिनम जयंती का नाम से यहाँ पे एक कॉइन था, भारतीय रिजर्व बैंक का, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पे लिखा है और इसका एस्टैब्लिशमेंट है 1935 टू 2010। ये चीज़ आपको देखना है। ये अगर ईयर आपके पास आपके पास सिक्का है और उसमें ये ईयर है और यहाँ पे प्लेटिनम जयंती और ये ये चिन्ह जो सिंबल दिख रहा है ये अगर है ना, तो इसके बदले आपको पूरे के पूरे यहाँ पे दो लाख रुपए मिलने वाले हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से अगर आपके पास ये वाली सिक्का है तो आप बिल्कुल अंत तक देखो वीडियो को, किस तरह से आप उसको अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम के पहुंचाओगे ये चीज़ बताएंगे, क्योंकि अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से इसका कीमत सेट किया गया पूरे दो लाख रुपए।
जी हाँ, तो देखो भाई बहनों यहाँ पे कई सारे हमने नोट और सिक्कों को बताते तो अंतिम जो हमारे यहाँ पे आता है ये आता है सबसे ज़्यादा रेयर और एंटीक माता वैष्णो देवी का 5 rupees coin. जी हाँ, ये चीज़ आपको देखने को इस नोट इस कॉइन को खास बनाने वाला रीज़न है ये इसका कलर जो है बिल्कुल गोल्डन कलर है और यहाँ पे जो माता वैष्णो देवी का जो लोगो है या सिंबल बोल सकते हो वो काफ़ी ज़्यादा विजिबल है। काफ़ी ज़्यादा विजिबल होने के चलते इस कॉइन का प्राइस जो है अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम का ओर से रखा गया है पूरे के पूरे 1 लाख रुपए। भाई बहनों मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ मेंशन करना चाह रहा हूँ, मेरे पास बहुत सारे कॉइन कलेक्टर्स और कॉइन डीलर्स का भी मे-, मतलब मेल आया था और प्रपोजल आया था, जिसके कारण हमने आपको वीडियोस बना के भी दिया था कि यहाँ पे माता वैष्णो देवी का कॉइन चाहिए, 5 रुपये का ट्रैक्टर नोट चाहिए। उन सभी को वीडियोस बनाने के बाद लाखों मतलब बहुत हज़ारों के तादाद में लोगों का कॉइन या फिर नोट सेल हुआ है। उनका मेल भी आता है कि सर आपके वीडियोस देखने के बाद हमारे बहुत सारे नोट्स बहुत सारे कॉइन सेल हुए हैं अच्छे खासे कीमत में, तो thank you भी बोलते हैं, तो अच्छा भी लगता है। तो यहाँ पे देखिए अभी फिलहाल अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम की ओर से ये प्रपोजल आया। तो अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम में अगर आप लोग ये सेल करना चाह रहे हो तो अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम को कहना है कि आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ वीडियो के नीचे कमेंट करना है कि आपके पास पुराने सिक्के या फिर नोट कौन कौन से हैं। जैसे आप कमेंट करते हो तो भाइयों बहनों आपको यहाँ पे कमेंट में कोई आपका मोबाइल नंबर नहीं डालना है, मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, उससे मिसयूज हो सकता है। अगर यूट्यूब पे किसी वीडियोस पे आप कमेंट करते हो यानी कि आपका वो, अ, एक चैनल, अ, मतलब उसमें मेल आईडी जरूर से होता है, ठीक है ना। तो आपको सिर्फ कमेंट करना है और वहाँ से हमारी जो टीम है वो आपके हर कमेंट को पिक करेगी और आपके मेल को ओपन करके उसमें मेल सेंड करेगी हमारी कंपनी, ठीक है ना, हमारी जो टीम है तो मेल सेंड करेगी आपको, मेल में ही आपको कांटेक्ट किया जाएगा और मेल से ही आपको सारा डिटेल दिया जाएगा किस तरह से आपको उस चीज़ को वहाँ पे बाय पोस्ट या बाय कुरियर आपको सेंड करना है अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम में और आपको वहाँ से पैसा किस तरह से मिलेगा, ये सारा चीज़ आपको मेल में ही प्रोवाइड किया जाएगा। तो सबसे पहला आपका मेजर काम होगा वीडियो के नीचे कमेंट करिए आपके पास पुराने सिक्के या फिर नोट कौन कौन से हैं और कितने कितने हैं, उससे जो है आपका मेल आईडी हमें मिल जाएगा और हमारी टीम आपको रिवॉर्ड करेगी मेल पे, क्योंकि हम जो है इस तरह से पब्लिकली प्राइवेसी के चलते हम लोग अहमदाबाद कॉइन म्यूजियम का जो डिटेल है वो आपके साथ शेयर नहीं कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए और वीडियो के नीचे कमेंट करना मत भूलिए। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, जय भारत।